सूत्र भारत देश के एक बहुत महान व्यक्ति श्री बागवट द्वारा लिखे गए है बस अंतर इतना है कि बागवट जी ने इतने सूत्र लिखे हैं वो सब संस्क्रत में हैं मैं आपको उनका हिम्दी करके सीधे बात कर रहा है उन्होंने हमारे जीवन को सुखी बनाने के लिए निरोगी बनाने के लिए लगवट साथ हजार सूत्र लिखे हैं श्लोग के रूप में लिखे हैं उसमें से मैंने कालाग को चार सूत्र बताएगे और वो सूत्र पानी के बारे में है कि हमको हमारे जीवन में भोजन के तक्काल बाद पानी नहीं पीना चाहिए वो पहला सूत्र पानी अगर पीना है तो लगबख भोजन करने के एक से बेड़ गहिंटे के बाद पीना चाहिए दूसरा सुत्र मैंने बताया था वो ये कि पानी कभी भी एक साथ पूरा लेगी पीना चाहिए थोड़ा थोड़ा करके, सिप करके पानी पीना चाहिए जैसे हम चाय पीते हैं, काफी पीते हैं, गरम भूट पीते हैं ऐसे पानी पीने की बात कही थी तीसरा सुत्र ये था कि सुबह सुबह जब आप सोकर उठते हैं तो सबसे पहले पानी पीना चाहिए कम से कम सवा लीटर सवा लीटर का मुतलब होता है बड़ा गिलास भर के ती फिर आपकी समस्या हो सकती है कि एक साथ इतना पानी पीना मुश्किल है मैंने आप से ये कहा था कि आप एक गिलास से पीना शुरू करें धीरे धीरे दो करें फिर तीन तक जाएं और उसको नियवित रूप से अपने जीवन का हिस्सा बनाए इसी सुत्र को मैंने दूसरे तरीके से ये कहा था कि आपका दिन शुरू होना चाहिए पानी से दिम की शुरुआत पानी से होनी चे जाए से नहीं कौफी से नहीं किसी भी दूसरी वस्तों से नहीं पानी से किसकी शुरुआत होनी चे तो वो इसी सुत्र का अंग है और चौथा और कल का आत्री सुत्र था कि थंडा पानी कभी भी नहीं पीना चे थंडे पानी से मतलब है पर रखा हुआ पानी बर्फ डाला हुआ पानी वह आपको कभी भी नहीं पेना है कारण भी मैंने बताए थेज़ के ठंडा पानी अगर आप पीते हैं तो शरीर में बहुत तेजी के साथ संकुचन आता है सभी अंग पृत्यंगों में ठंडा पानी आपके पेट में जाने के कोई करना ही पड़ता अगर हो गरम ना हो तो आपका शरीर ठंडा पड़ जाएगा और शरीर ठंडा हो जातों एदिए कर बती हो जाते हैं इसलिए अफ्यवि थेदा पानी पेट पानी और नोइक रस चहत रस ग्रॉब पड़ेगी जैसे आपको अपने स्वेम पाथ गर्मे कोई भी चीज गरम करने के लिए अग्मी की जरूरत है वैसे ही पेट को भी जरूरत पड़ेगी और उस अग्मी के लिए पूरे शरीर का रक्त पेट की तरफ दोड़ेगा वो रक्त जाना चाहिए शरीर के अलग-अलग लेकिन वो पूरा का पूरा पेट में कठा हुआ तो बाकी अंगों को रक्त की कमी आएगी और जितनी देर रक्त की कमी आएगी उतनी देर उन अंगों की अपनी शक्ती कम होती चली जाएगी और दीरे दीरे वो अंग आपके खराब होते जाएंगे तो एक दिन आपको सुन को मिलेगा तब ध्यान आएगा कि आपने कौन सी ऐसी गल्टी की जो आपकी कितनी फेल हो गए और धीरे धीरे आप जब प्रिशलेशन करेंगे तब पता चलेगा कि आपने बहुत दिन ठंडा पानी पिया जिसका दुश्परिणाम ये आपको देखने को मिला तो इसलिए मैंन दुनिया में बहुत सारे लोगों को देखा है जो ठंडा पानी बहुत ज़्यादा पीते हैं और सबसे ज़्यादा गंभी रोग उनको होता है मल बद्धता कोश्ट बद्धता कौस्टिपेशन जिसको आप अंग्रेजी में कहते हैं उनकी कभी भी आतने साफ नहीं होती पो यह सबसे खराब बीमारी है दुनिया की जो एक आजाए शरीर में तो सैक्रों बीमारीों को यह बुला लेती है इसको मजाच में लेकिन गंभी रोगता से कहा जाता है कि यह मदर डिसीज है माने सबी बीमारीों की आई है कोश्ट बद्धता अगर यह आ गई तो सब बीमार कि भीमारियां आपको आने वाली है डामेटीज भी थुनियちょ up को गैस्वी बढीदी आपको कैस्ट्राइटीस होगा अलसर भी होगा प्लकु बीकषा अलसर भी होगा सबसे कंभीर बात बाइनों जिकटसा कि वो यह है कि जंडा पानी कभी ना पीए पाणी हमेशा इतना गरम पी है जितना आपका शरीर बरदाश्ट करता है हम अपने शरीर को अगर नाप के देखें टात्मान के मूप में तो शरीर का सामान में टात्मान सेंटिस डिगरी सेंटिग्रेट के आसपास होता है तो आयरुवेट की व्यवस्था ये है नियम ये है कि 37 डिगरी सेंटीग्रेट जितना घरम आपका शरीर है कम से कम इतना घरम पानी की जरूरती है लेकिन गर्मियों के दिन में जो आजकल चल रहा है मिट्टी के घड़े का पानी आप पी सकते हैं माट्ले का पानी पी सकते हैं क्योंकि मिट्टी के घड़े पे रखा हुआ पानी ठंडा नहीं माना जाता है जो सामान में तापमान होता है लगवग उससे एक या दो डिगरी ही कम होता है लेकिन रेफ्रिज रेटर का जो पानी है और बरफ का जो पानी है इसका तापमान तो बहुत कम होता है रेफ्रिज रेटर में पानी रखा है तो उसका तापमान चार डिगरी पांच डिगरी के आसपास पहुंच जाता है जो शरीर से बहुत ही कम है इसलिए फुरिज का पानी बरफ डाला हुआ पानी बिल्कुल निशिद है आई रुभेट में पानी को सिप करके पीने की बात मैंने आपसे पही थी उसका कारण भी मैंने कल समझाया था फिर से बता देता हूँ कि मुँ में हमेशा लार बनती है और ये 24-8 बनती है ये कभी भी बन नहीं होती है कभी ज्यादा या कभी कम हो सकती है जब आप सो जाते है रात को तो ये मुँ की लार बनना थोड़ी कम हो जाती है बन कभी भी नहीं होती है अब ये मुँ में जो लार बनती है, ये सतत पेट में अंदर जाए तो आपके लिए बहुत उप्योगी है. कारण क्या है? ये जो लार है ये छारी होती है, और पेट में अम्ल बनता है, तो अम्ल और छार दोनों मिल जाएं, तो ये न्यूटरल हो जाता है. विज्ञान की भाड़ा में कहते हैं कि अमल और छार मिलता है तो लवण बन जाता है तो आपके मूँ की लार सतक पेट में जाए अमल के साथ मिले तो आपका पेट जो है सामान में हो जाए नूटरंग हो जाए ना वो छारिय रहे ना अमलिय बने इस द्रश्टी से इस लार का पेट में जाना बहुत आबश्यक है आपने कई बार यह देखा होगा कि दुनिया में बहुत सारे जानवर हैं जिनको कभी चोट लग जाएँ उनको कभी तकलीफ हो जाएँ तो वो चाट चाट के अपने को ठीक कर दो चाटने में क्या है जीप पर बनने वाली लार हैं उसमें सभी तरह के औशधिये तक्ट बहें मनश्य में भी और जानवरों तो इसमें इतनी ज़्यादा और शथी है लार में कि ये सबसे ज़्यादा कीमती मानी जाती है शरीर के इसलिए इसका एक का भी खराब ना हो इस द्रश्टी से ये बार बार अंदर जाए इसके लिए पानी हमेशा थोड़ा थोड़ा करके पीना भूट भूट बरके पीना ताकि ये परियाद के मात्रा में अंदर जाए तो ये एक नियम था और बागी के दो नियम थे कि खाने के बार कभी भी आप पानी ना पिये पानी हमेशा एक गेड़ घंटे के बाद दी है क्योंकि खाना खाते ही आपके शरीर में पोप में अगनी प्रदीप होती है जो भोजन का पाचन करती है ये अगनी का पानी से दुश्मनी है अगर आपने भोजन किया तुरत अगनी प्रदीप हुई और पीछे से गटटटटटटटटटटटटटटटटटटटटटटटटटटटटटटटटटटटटटटटटटटटटटटटटटटटटटटटटटटटटटटटटटटटटटटटटटटटटटटटटटटटटटटटटटटटटटटटटटटटटटटटटट भी है बहुत अच्छा लेकिन अगनी नहीं है तो खीर नहीं बने गया बनी नहीं सकते चावल है पानी भी है अगनी नहीं है तो भात नहीं बनेगा दाल है और पानी है और सब तरह के अच्छे वसाले हैं लेकिन अगनी नहीं है तो दाल नहीं पखेगी ऐसे ही पेट के अंद महत्वपूर नहीं है अच्छे भोजन को पचाना बहुत महत्वपूर तो यह अगनी तक तो बराबर आपके शरीर में काम करता रहे इस द्रश्टी से भोजन के तदकाल बाद पानी नहीं पीना ही अच्छा होता है ताकि अगनी अपना काम करे एक से ड़ गटे के बाद आप अच्छा है उतना पानी पी सकते हैं